सुनिए मेरा नाम रोहन है क्या आप मुझे बुटा सकती है कि आप कम्प्यूटर से कौन-कौन जी सेवाई प्रदान करती है हाँ बिल्कुल मेरा नाम गीता है और जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरे पास इंटरनेट सुविधा योगत एक कम्प्यूटर है जिसके जरिये मैं विभिन सेवाई जैसे रेल टिकेट की बुकिंग, विभिन प्रकार की सूचनाय जानने में, बिजली व मोबाइल फोन के बिलों का भुकतान, बैंक से लेंदेन, पैन कार्ड, पासपोर्ट का आवेदन, आदी-ादी सुविधाई प्राप्त करा सकती हूँ अच्छा, इसका मतलब बेरे गाव वालों को इन कामों के लिए शेहर जाने की ज़रुद नहीं है? नहीं, बिल्कुल नहीं, यदि गाव में इंटरनेट युक्त कम्प्यूटर सुविधा उपलब्ध है, तो गाव वालों को इन सुविधाउं को प्राप्त करने ही दू, शेहर जाने की आवश्यक्ता नहीं है अरे, ये तो बहुत ही अच्छा है, मुझे पूरा विश्वास है कि यह सब जानकर गाव वाले भी नहीं तरह बहुत प्रसन होंगे हाँ, बिल्कुल, आप इन्हें गाव वालों को अवश्य बताएए हाँ, बिल्कुल, आप इतनी दूर गए बगैर अपना बिजली का बिल भुक्तान यहीं से कर सकते हैं ऐसा है, तो यह मेरे लिए बहुत ही सुविधा जनक होगा, क्या आप कम्प्यूटर के जरिये फसल के बजारू भाव भी बता सकती हैं? हाँ, बिल्कुल, मैं कम्प्यूटर पर इंटरनेट के जरिये बरतमान में फसल के भाव भी बता सकती हूँ हाँ, इंटरनेट के जरिये ये सभी सुविधाएं आप अपने गाव में ही प्राप्त कर सकते हैं मैंने सुना हैं कि आज कल इंटरनेट के सुविधा मुबाइल फोन तर भी उपलब्द है, क्या ये सकती है? हाँ, रोहन, न केवल मुबाइल फोन बलकि आजकल लोग स्मार्ट फोन अत्वर टाबलेट पर भी इंटरनेट कनेक्शन का उप्योग बहुत सारे कामों के लिए करते हैं ये सब सुनने में बहुत रूचिकर लगता है, क्या आप मुझे कम्प्योटर, स्मार्ट फोन और टाबलेट के बारे में सिखा सकती हैं? बिलकुल रोहन, कृपया बैट जाईए मैं आपको कंप्यूटर, स्मार्टफोन और टाबलेट के बारे में और अधिक बताती हूँ बाकी आप लोग भी बैट जाईए जिससे मैं आप सभी को डिजितल यंत्रों के बारे में और अधिक बता सकूँ सबसे पहले हम यह सीखते हैं कि कंप्यूटर क्या है कंप्यूटर एक इलेक्टरौनिक यंत्र है जिसका उप्योग, आकडों, वसूचनाओं के संकलन, वर प्रसंसकरन के लिए किया जाता है कम्प्यूटर के जरिये मीलों दूर रहने वाले परीन पर दिखने वाले सभी आइकन्स सौफ्ट्वेर होते हैं हाँ रोहन, सौफ्ट्वेर कम्प्यूटर में प्रोग्राम होते हैं, जिनसे हम भाती-भाती के काम करते हैं अब हमें विभिन उपकर्णों के विशे में जानना चाहिए जिनसे कम्प्यूटर बनता है कम्प्यूटर के तीन अंग होते हैं पहला Input Device, दूसरा Processing Device, तीसरा Output Device जैसे एक ट्राक्टर को चलने के लिए डीजल अथवा पेट्रोल की आवशक्ता होती है ठीक उसी तरह कम्प्यूटर में डाटा भरने, निर्देश, अत्वा सूचनाय संकलित कर, विभिन कारे करने के लिए उपकर्णों की आवशक्ता होती है इन चित्रों को देखो, ये कुछ Input Devices हैं, जिनका प्रयोग कम्प्यूटर में होता है ये Input Devices निम्न है, Pen Drive, Mouse, Keyboard, CD, Microphone, Keyboard और Mouse प्राथमिक Input Devices है यह बिल्कुल Typewriter के Keyboard की तरह दिखता है हाँ, इसमें कुछ अतरिक बटन अवश्य है सामाने Keyboard के बटनों के साथ इसमें कुछ अंक एवं विशेश बटन अवश्य होते है क्या आप मुझे बताएंगी कि इन विशेश बटनों का प्रयोग किसले के आजाता है अंक बटनों की सहायता से क्यालकुलेटर की भाती कम्प्यूटर में अंक भरे जाते है नेविकेशनल बटन मार्ग दर्शक बटन होते हैं जो मॉनिटर पर पेज दिखने में सहायक होते है प्रोग्राम में पेज अप बटन विशेश के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर आगे बढ़ाता है प्रोग्राम में पेज डाउन बटन विशेश के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर पीछे करता है प्रोग्राम में होम बटन करसर को विशेश के आरंभ में ले जाता है प्रोग्राम में एंड बटन करसर को विशेश के अंतिम लाइन में ले जाता है प्रोग्राम में ये तीनों बटन संपादन बटन कहे जाते हैं जो कम्प्यूटर में पठनिय विशे में संशोधन करने में सहायक होते हैं ज्यादतर लेक संपादन प्रोग्रामों इंसर्ट बटन का प्रयोग किसी लेक में शब्दों को भरने और लिखावट पर शब्दों के पुनरलेखन में होता है डिलेट बटन लेक संपादन प्रोग्रामों में एक एक कर अक्षर दाईं और मिटाता है Backspace बटन लेक संपाधन प्रोग्रामों में एक एकर, अक्षर, बाईं और मिटाता है ये चार बटन किस काम के लिए प्रयोग किये जाते हैं? ये चारो बटन दिशा निरदेशक बटन कहलाते हैं ज्यादतर लेख संपादन प्रोग्रामों में उपर की तरफ तीर के निशान वाला बटन करसर को स्क्रीन पर उपर की और ले जाता है। अवश्क चीजों को याद रखने में तुम्हारी मदद करता है। और निर्देश मुख्य मेमरी में संचित रहते हैं। जहां से ये प्रोसेस कर रिजल्ट प्राप्त करने के लिए CPU में पुनह प्राप्त किये जा सकते हैं। RAM वह मेमरी होती है जहां सारे प्रोग्राम संचित किये जाते हैं। प्राप्तमिक मेमरी सीमित होती है। इसलिए असीमित डाटा को सुरक्षित करने के लिए द्वित्यक मेमरी का प्रयोग करते हैं। चुकि कम्प्यूटर द्वित्यक मेमरी पर सुरक्षित डाटा को सीधे प्रोसेस नहीं कर सकता, अतै प्रोसेस करने के लिए पहले RAM पर उसकी नकल तयार की जाती है। ये कुछ डिवाइस हैं जो द्वित्यक मेमरी की तरह कारे करती हैं। पेन ड्राइव, हार्ड डिस्क और डिवीडी। तो एक कम्प्यूटर डाटा को अपने मेमरी में कैसे सुरक्षित करता है। कम्प्यूटर सभी सूचनाएं केबल दो अंकों 0 और 1 में संचित करता है। एक अकेली बाइनरी डिजिट अर्थात एक अथवा एक 0 को बिट कहते हैं। आट बिट्स के ग्रुप को एक बाइट कहते हैं। इस सार्णी को देखो, इसमें बिट्स और बाइट्स के बीच की संबंध को दिखाता है। निर्देश जो कारे पूरा करने और हाडवेर को नियंतरित करने के लिए प्रयोग किये जाते हैं। सॉफ्ट्वेर कहलाते हैं। सॉफ्ट्वेर प्रोग्राम्स निर्देशों का योजनाबद क्रमवार समू है, जो कम्प्यूटर को निर्देशित करते हैं। कि क्या करना है और कैसे करना है Software दो प्रकार के होते हैं Application Software और System Software Application Software वो प्रग्राम होते हैं जो उप्योग करता को Computer में विशिष्ट कारे को पूरा करने में मदद करते हैं Microsoft Word और Open Office Draw Application Software के उदाहरन हैं जो Program Computer हाडवेर से सीधे जुड़े होते हैं System Software कहलाते हैं Computer चलाने के लिए आपको एक Operating System की आवशिक्ता होती है जो एक System Software है हमारे आगे बढ़ने से पहले इस Activity में भाग लेते हैं गिता ये सब रुचिकर है मैंने पहले कभी भी Computer नहीं चलाया है क्या तुम मुझे बता सकती हो कि Computer कैसे स्थापित किया जाता है और कैसे चलाया जाता है अवश्य जाचा मैं सब कुछ समझा दूँगी सबसे पहले मैं आपको Computer के विभिन अंगों से परिचित कराती हूँ यह Monitor है यह Television की तरह है और इसकी Screen पर Output देखा जाता है यह System Box है इसमें Central Processing Unit अर्थात CPU होता है यह CPU ही Computer का मुख्य दिमाग होता है यह Keyboard और Mouse है यह दोनों Input Device हैं जिसके द्वारा Computer में डाटा भरा जाता है Computer को जोडने के लिए सबसे पहले उसे मेज पर रखिए तब System Box के बगल में Monitor रखिए System Box के पीछे का भाग देखिए इसमें विभिन डिवाइसें जोडने के लिए खाचे बने हैं जिने Port कहते हैं अब इस तरह से Monitor System से जोड़ा जाता है System Box Video Port को VGA Port कहते हैं इससे Monitor को जोडने वाले तार को VGA Cable कहते हैं VGA Cable के एक सिरे को System के VGA Port से तथा दूसरे को Monitor से जोड़ा जाता है Keyboard दो प्रकार के Connector वाले होते हैं PS, 2 Connector अथवा USB Connector Keyboard को Connect करने के लिए उसके Connector को System के उप्युक्त पोर्ट में जोड़ा जाता है Mouse तीन प्रकार के Connector वाले होते हैं PS, 2 Connector, USB Connector अथवा Serial Connector Mouse को Connect करने के लिए उसके Connector को System के उप्युक्त पोर्ट में जोड़ा जाता है उसी तरह यदि आप प्रिंटर को जोड़ना चाहते हैं तो उसके कनेक्टर जो इन दो में से किसी एक प्रकार का हो सकता है समानांतर पोर्ट अथवा USB पोर्ट को सिस्टम के उप्युक्त पोर्ट में जोड़ दें कम्प्यूटर दो बिजली सप्लाई के तारों के साथ आता है एक बिजली सप्लाई तार को सिस्टम यूनिट के बिजली सप्लाई प्लग में तथा दूसरे तार को मॉनिटर के पोर्ट से प्लग करें उसके बाद दोनों तारों को बिजली के पोर्ट से या UPS से जोड़ें क्या आप हमें दिखा सकती हैं कि कम्प्यूटर को कैसे जोड़ते हैं? बिल्कुल कम्प्यूटर चालू करने के लिए निम्न कारिवाहियों का अनुसरन करें पहले सिस्टम यूनिट वह मौनिटर दोनों की बिजली सपलाई चालू करें तब सिस्टम यूनिट का पावर बटन दबा कर उसे चालू करें अब कुछ और देखें कि मौनिटर पर डिस्पले आने लगा है इसे बूट स्क्रीन कहते हैं दीरे दीरे सभी software लोड हो जाएं तो computer प्रयोग के लिए तयार है जैसे आप जानते हैं कि basic mobile phone एक ऐसा यंत्र है जिससे आप call कर सकते हैं call प्राप्त कर सकते हैं वो message लिख कर भेज सकते हैं वो प्राप्त कर सकते हैं आधुनेक mobile phoneों में कई तरह की विशिशताएं होती हैं जैसा की internet, खेल, camera, video game और मार्ग निर्देशन प्रणाली यह phone smartphone कहलाते हैं कुछ mobile phoneों में दो-दो sim card एक साथ ही fit हो जाते हैं इन्हें dual sim phone कहते हैं phone के विभिन अंगों को देखें गिता, क्या तो मुझे दिखा सकती हो कि phone में sim व बैटरी कैसे डालते हैं? बिल्कुल, बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरन करें पहला, phone को switch off कर दें और पीछे का cover निकाल दें उसके बाद phone की battery निकाल दें तब sim खाचे में sim डाल दें अंत में battery, work cover, पुनह लगा दें और phone को चालू करें धन्यवाद गीता, मुझे phone की battery चार्ज करने में भी समस्या होती है चिंता ना करें, बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरन करें पहला, charger को दिवार पर बिजली के बोर्ड में लगाएं तब charger को phone में लगाएं कुछ समय बाद, जब mobile battery फुल दिखाएं तो पहले charger को phone से निकालें, फिर दिवार से निकालें मैं आपको सिखाती हूँ कि phone के बटनों को lock वो unlock कैसे किया जाता है हमें बटनों को lock क्यों करना चाहिए? चाचा, जब आप लंबे समय तक phone का प्रयोग न कर रही हूँ तो उसे lock करके रखना अच्छा होता है इसकी यह प्रक्रिया है phone lock करने के select menu पर जाईए और star बटन दबाईए अब यह lock कैसे खुलेगा? इसे खुलने के लिए phone का unlock बटन दबाईए और तब star बटन दबाईए में पास यह नया mobile है और मुझे यह तक नहीं पता है कि इसकी विशेशताएं कैसे देखे? आप अपने mobile के विशेशताएं देखने के लिए पहले menu icon चुएं या menu button दबाएं जिससे phone के सारे feature दिखाई पढ़ने लगेंगे और पीछे जाने के लिए पीछे icon को चुएं या button को दबाएं पुनहा आरंब में जाने के लिए home icon को चुएं या button को दबाएं basic phone अथवा touch screen phone, ringtone, घंटी बदलने के लिए name प्रक्रिया अपनाएं basic phone के लिए पहले मीनू चुने, फिर setting, तब tone चुने और फिर खिसक कर ringtone पर जाएं तब gallery खोलने के लिए खिसक कर gallery पर जाएं जहां पर कई ringtoneों की सूची दिखाई देगी अब आप अपनी इच्छा अनुसार tone का चैन कर सकते हैं touch screen phone, ringtone बदलने की प्रक्रिया मैं अपने phone में alarm सेट करना चाहता हूँ क्या सुबह जल्दी alarm सेट करने में आप मेरी मदद कर सकती हैं निम्न प्रक्रिया से आप swim कर सकते हैं basic phone के लिए पहले मेनू में अनुपयोग चुने, फिर alarm घड़ी, उसके पश्चात, alarm का समय सेट करके save चुने फिर खिसक कर ringtone पर जाएं यदि आप alarm को दोहराना चाहते हैं, तो चैन के विकल्प में जा दोहराना, फिर दिनों का चैन, कर संपन चुने टच स्क्रीन phone में निम्न प्रक्रिया अपनाएं पहले मेनू को चुएं, तब घड़ी को चुएं, तब अलाम को चुएं, अलाम का समय सेट करके save चुने दीदी, क्या आप हमें टाबलेट के बारे में बता सकती है? हाँ, जरूर, मैं अभी बताने ही वाली थी टाबलेट एक compact device है, जो एक smartphone अत्वा, एक laptop, अत्वा computer की तरह है आजकल टाबलेट अपने सुविधा जनक आकार और feature के सरल उपयोग के कारण बहुत लोकप्रिय हो गए है इनका उपयोग हम इंटरनेट पर browser, mail चेक करना, download और किताबें पढ़ने, game खेलने, video देखने के अलावा संगठक के रूप में किया जा सकता है टाबलेट विभिन प्रकार के होते हैं, यहाँ पर कुछ है बुकलेट टाबलेट PC का सबसे सरलतम रूप है, जो किताब की तरह दिखता है इस डिपाइस के दोनों तरफ डिस्पले होता है, और इसकी कारेप्रनाली दोनों तरफ चूने से कारे करती है यह हस्तलेग को पहचानने वाला सौफ्ट्वेर होता है, जो तुम्हें स्क्रीन पर वैसे ही लिखने की अनुमती देता है, जैसे कि आप पेपर पर लिख सकते हैं स्लेट, सबसे साधारन और सबसे ज्यादा पाया जाने वाला टाबलिट पीसी है, जो अधिकतर मनुरंजन के लिए, फिल्म देखने के लिए, इंटरनेट चलाने के लिए, वीडियो देखने, वीडियो कॉल करने और दोस्तों के साथ चैट करने के लिए प्रयोग किया जात इसमें बस एक बड़ा फर्क यह होता है कि इनसे टच स्क्रीन डिस्प्ले होता है, जिसे 180 डिग्री तक गुमाया भी जा सकता है हाइब्रिड टैबलेट में स्लेट और कनवर्टिबल टैबलेट दोनों के सबसे अच्छी विशेश्टाएं सम्मिलित होती है, हाइब्रिड टैबलेट अलग हो सकने वाले कीबोर्ड के साथ आते हैं, जो की दिये गए स्लोट के जरिए स्लेट पीसी में जोड़ कर टैबलेट पीसी में बदले जा सकते हैं, एक रगड टैबलेट उन उप्योग करताओं के लिए अच्छा है, जो कठिन वातावरन परिस्थितियों में कारे करते हैं, इनके अंदर की हाड ड्राइव जटकों को सहन करने वाली और इनका सुरक्षात्मक क्ववच इन्हें काफी टिकाउ बनाता है, यह एक बात आपके लिए ध्यान में रखना अति आवश्यक है कि प्रतम बार इनका उप्योग करने से पूर्व इनकी बैटरी को कम से कम 6-7 घंटे चार्ज करना चाहिए, जब तक कि बैटरी पूर्ण रूप से चार्ज ना हो जाए, हम बैटरी कैसे चार्ज करत होती है, डिवाइस के पूरा चार्ज होने के बाद चार्जर को प्लग से हटा देना चाहिए, डिवाइस में उर्जा सन्रक्षन हे तू, पावर सेव बटन को दबा कर, स्क्रीन को बंद किया जा सकता है, स्क्रीन को पुनह चालू करने के लिए यह प्रक्रिया दोबारा करे ट्वाइस को बंद करने का सही तरीका क्या है?